नमस्कार साथियों आप सभी करश्वागत हैं हमारी योटूब चैनल पारश्मनी ब्लोग में और आज के इस वीडियो मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ कि आप घर बैठे अपने मुवाइल फॉन से उला में कार बाइक या ओटो को कैसे एड़ करेंगे कैसे जोरेंग और ठर्ट पार्टी भेंडर जो हैं आपको बहुती मोटी रकम वसुला जा रहा है तो मैं आपको एक सरल उपाय बता रहा हूँ आज की इस वीडियो में आप अपने मुवाइल फॉन से घर बैठे कार और बाइक को आप बहुती आसानी से जोर पाएंगे और अगर आप हमा लग अब इस पैशले तोपिक पर बता देते हैं कैसे फ्रोसेस करना है तो सबसे पहले आपको आ जाना है प्लेश्टूर अप पर पर आने के बाद आपको टाइप करना है उला पार्टनर यह ओला ड्रायवर तो ओलाड्राइवर को आप टच कर लिए मैं पहले से दॉनलोड करके रखा हुआ हूँ इसलिए मेरे पास open का option आ रहा है आप इसे download कर लिजेकर download करने के बाद इसे आप open करेंगे और open करने के बाद एक login है एक register है login वो व्यत्ति करेंगे जिनकी पहले से id बनी हुई है write करने के लिए आपका भी joining करना है अपनी car को attachment करना है खुछ चलाना है आप register वाले icon पर touch करेंगे टच करने के बाद आपको एक mobile phone नमर इसमें भरके देना होगा 10 अंका तो मैं एक mobile नमर आपको डाल के यहां पर दिखा देता हूँ एक mobile नमर आप इसमें डालेंगे डालने के बाद इसे आप ok करेंगे ok करने के बाद आपके पास एक छेंका OTP आ जाएगा तो मेरे पास एक OTP छेंक आ चुका है मैं इसे put कर देता हूँ और put करने के बाद आपको आगे का process मैं दिखाता हूँ OTP डालने के बाद आपके बढ़ना है और मैं इसे आगे बढ़ जाता हूँ यहां से, आप सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे, आपको यहाँ अपना नाम फिलप कर लेना है, तो मैं अपना नाम फिलप कर लेता हूं, email address, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, आप किस सहर में सबसे important चीज में आपको बता दूँ, इस चीज को आप देख लिजे पहले, यहां जो है आपको अपना सहर चूज करना है, किस सहर में आप चलाना चाहते हैं, तो मैं पटना से हूँ, तो मैं पटना सर्च करूँगा यहां, पटना, पटना के बाद यह टिक बॉक्स, यह टिक बॉक्स जो आप देख रहे होंगे, इसे आप ओके करने के बाद आगे बर जाते हैं, आगे बरने के बाद आवेदन चालू करने के लिए आपको इस पर टच करना है, स्रेनी का मतलब क्या होता है छूनना जैसे कि आपके पास कार है या बैक है या और तो है तो आपको कार का नमर डालने के बाद क्या आपका नाम भाहन माली के पंजीकर्ण परमाण पत में उलेखिद है क्या आप जू है और हैं तो हां लिखेंगे क्या वहां एक वर्षय अधिक पुराना है अगर एक वर्षय अधिक पुराना है तो आप हां लिखेंगे क्या आपका वर्तमान आस्तानिय पता ड्रैवरिंग लेसंस या अधार कार्ट दस्तावेज में दर्ज है तो मेरा ड्रैवरिंग लेसंस में ह तो मैं इसे टच कर दूँगा फिर आगे बर जाएंगे आगे बरने के बाद आपको यहाँ पर आधार कार्ट डाल देना है आधार कार्ट का आपको कुछ इस तरह से जो है पिक्चर ले लेना है अधार कार्ट काप ले लिए उसके बाद इसे अपलोड कर देना है अपलोड करने के बाद नेक्स्ट प्रोफाइल फोटो आपको देना है तो कोई भी एक प्रोफाइल फोटो जो है आपको हीच लेना है तो मैं अभी आपको एक्जाम्पल के तौर पे दिखा रहा हूं आप अपना सही सारा कुछ अध्यूज फिलबड दैना उसके बाद आपको ड्रैबरी लेसर भी संस ड करने दउन में ड्रैबरी लेशेंस में जो शीजास तो मैं डॉल देता हूं और इसी को मैं उठाके कॉंपी कर लेगा सेम ड्रेवरी लेसेंज जो है आप यहां भी पूट कर देंगे जैसे मैं पूट कर रहा हूँ द्यान रहे बहुत ही बारिकी से भरना है और एक बार आप सम्मिट करने से पहले अपने अप्लिकेशन को सारा कुछ चेक कर लेंगे और डेट आप बर्त इसमें जो है आप जो भी आपका डेट आप बर्त है उसे आप डाल देंगे तो इसे स्क्रोल करके आपको डाल के अभी दिखा देता हूं तुरन जो कैसे करना है यहां और कोई आप्शन है यह नहीं जो मैं साल को एक बार ही कम कर दूँ तो आप देख पा रहे होंगे 1999 तो मैं डाल दिया हूं इसे ओके कर दूँगा ओके करने के बाद आप आपके पास परदूशन पॉलूशन जो है कुछ इस तरह का पॉलूशन रहेगा उसका आप फोटो किलिक कर लेना है तो आप केमरा में जाएंगे अगर आपके पास फोटो कीचा हुआ गेलरी में है त इस तरह से जो है पर दूशन का फोटो भी अपलोड कर देंगे दूशन का फोटो अपलोड होने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूं आप सारा प्रोसेस देखिए बीच में वीडियो को छोड़के आप नहीं जाएए नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा अभी जो है सारा कुछ प्रोसेस नहीं हुआ है इसलिए आप वीडियो में बने रहें वीडियो को फूल वाच करें अगर कुछ चीज आपको सीखना है तो आपको दस मिनट पांच मिनट समय देना ही पड़ेगा अब आप घर बैठे अपने कार को अटेजमेंट कर स चाहता हूँ माफी चाहता हूँ इसके लिए तो सारा कुछ दे दिए अब इसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता दूँ ड्रैविडिंग लेशन्स वाहन भीमा वाहन पंजिकरन जो आर्सी होता है पेन कार्ड वाहन परमिश्ट स्वास्थ परमान पत्र पास्बु का बीमा जल्दी जल्दी से मैं जो है टच कर लेता हूँ और सारा कुछ मैं आपको लाइफ दिखा देता हूँ अधूरी जानकारी मैं नहीं दूँगा तो इस तरह से जो है तो अब आप देख पा रहे होंगे मैं जो है एक डोकुमेंट अपलोड कर रहा हूँ इसके कारण जो है मेरा एकसेप्ट नहीं हो पा रहा है तो इसी तरह से आपको जो कुछ मांगते चले आपको सारा कुछ फिलप करते चलना है और आगे बढ़ते जाना है आगे बढ़ते जाना है आपको जो चीज मांगे आपको देते जाना है बस धियान रहे सारा कुछ आप अपना ही फिलप करिएगा जिनके नाम से कार है उन्हीं का सारा डोकुमेंस अपलोड होगा ध्यान रहे किसी दूसरे का डोकुमेंस आप अपलोड अगर करते हैं तो उला कंपनी एक सेप्ट नहीं करेगी पेंट कार्ट भी आप अपलोड इस तरह से कर दीजिएगा उसके बाद जो है सबसे अहम चीज मैं आपको बता दूँ पासबूक या चेक का फोटो यहां जो है आप पासबूक पासबूक और चेक का फोटो इस तरह से आप खीच के जो आपका अगर आपके पास चेक हो तो आ ओनलाइन पेमेंट होगा वो आपको डे टू डे अगले दिन उला कंपनी की तरफ से आपके बेंग के कांट में धान्सपर किया जाएगा इसलिए एक चेक बूक केंसिलेशन देना अनिवार्ज है या आप पासबूक भी दे सकते हैं इसे भी मैं अपलोड कर दे रहा हूं इ तो सारा जो है सारा जो है वो रिजेक्ट होते जा रहा है तो अधार काट दे देना है प्रोफाइल फोटो दे दिए ड्रेवी लेसेंस आपको दे देना है वाहन पंजी करन आरसी दे देना है वाहन का परमिट दे देना है स्वास्त परमान पत्र आपको दे देना है वाहन ल का दूं नम्मर प्लेट के साथ सामने का बाहरी भाग मतलब एक सामने से आपको फोटो लेके कार का देना है एक चेचीस नम्मर की तस्वीर डालना है नम्मर प्लेट के साथ पीछे का बाहरी भाग यानि एक पीछे से आपको फोटो लेके देना है बाएं और का बाहरी भाग आपको एक फोटो दे देना है और दाहिनी और का बाहरी भाग दे देना है तो चारो तरब से आपको जो है वो डाल देना है उसके बाद आपको driving lessons नमर जो है आप यहाँ put कर देंगे जो भी आपका driving lessons नमर है आप देख पारे होंगे driving lessons भरने के बाद वहाँ permit दे दिये profile setting में आप जाएंगे तो आप अपनी भासा कर सेटिंग कर सकते हैं आप English रखना चाहते हैं Hindi रखना चाहते हैं और कुछ इस तरह से आप जब सारा documents आप दे देंगे तो आपको last में जो है मैं आपको दिखा दूँ last में आपको आवेदन जमा करना है यहाँ आप जब जमा करेंग सम्मिट हो जाएगा अगले बार घंटे के अंदर आप के पास Ola company से खुद call आजाएगा और उसके बाद आपको उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ जसी आपका सारै कुछ attempt हो जााएगा तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है मैं आपको लोगिन करके दिखा देता हूँ जो कैसे लोगिन किया जाता है तो लोगिन करने के लिए आप इस पे जाएंगे और अपना 10 अंका मोबाइल फॉन नमर डालेंगे नमर डालने के बाद आपका ओला एप लोगिन हो जाएगा लोगिन हो जाने के बाद आप डूटी ओन करके राइट लेना शुरू कर सकते है ओला ड्राइबर एप कैसे चलाना है इस टॉपिक पर इससे पहले भी मैं वीडियो अपलोड कर दिया हूँ मैं डिस्किप्शन में लिंक दे दूँगा आप जाके सारा कुछ वहाँ से चेक कर सकते है जो ओला पार्टनर एप या ओला ड्रेबर एप को कैसे चला जाता है फर्स्ट राइड हम कैसे कंप्लिट करेंगे अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो फिलिज हमारे चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और कोमेंट करना न भूलें बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाए इन जाए भारत